आज की Motivational Story. मेरी फ़ाइल कहाँ रख दी तुमने? कब से ढूंढ रहा हूँ मैं? नाराज़ विशाल की तेज आवाज़ बाहर बैठक तक आ रही थी। सास ससुर को चाय देती सीमा भागकर कमरे में गई। पूरी अलमारी पलटकर बिस्तर पर फैली हुई थी। क्या ढूंढ रहे हैं विशाल आप? बेवकूफ़ औरत, कब से आवाज़ लगा रहा हूँ, अब आ रही हो? मेरी लाल वाली फ़ाइल कहाँ रख दी तुमने? आपने मुझे कब दी? आश्चर्य से सीमा बोली, और यह क्या हालत बना दी कमरे की आपने? मुझसे बहस मत करो, फ़ाइल नहीं मिली तो सब बाहर फेंक दूँगा। एक मिनट रुकिए, मैं ढूंढती हूँ। इधर उधर सीमा ने नज़र दौड़ाई और बेड के पास ही फाइलों में दबी फ़ाइल मिल गई। सीमा के हाथ से गुस्से से फ़ाइल छीन विशाल बिना नाश्ता किए ऑफ़िस चले गए। दुखी सीमा ने भी सास ससुर को नाश्ता खिला रसोई समेट दी। सीमा और विशाल की शादी को कुछ समय ही हुआ था। हर तरह से संपन्न ससुराल देख सीमा के पापा ने अपनी लाडली की शादी की थी। विशाल इकलौता बेटा था घर का और एक बड़ी ननद थी जिसकी शादी हो चुकी थी। ससुर जी भी नौकरी से रिटायर हो चुके थे। किसी बात की कोई कमी नहीं थी, लेकिन फिर भी सीमा खुश नहीं थी। कारण विशाल का व्यवहार था। जब मूड ठीक होता तो बहुत प्यार से पेश आता और जब मन मुताबिक कुछ ना होता तो गुस्सा सातवें आसमान पर होता और जो जी में आता बोल देता। सीमा के सास ससुर कान में रुई डाले बैठे रहते। एक दो बार सीमा ने अपनी सास से कहा भी तो उल्टा सीमा को ही सुनना पड़ा। मर्द तो ऐसे ही होते हैं, तुम मौका ही क्यों देती हो? शांत स्वभाव सीमा घर में क्लेश ना हो यह सोच चुप चुप रह जाती। सीमा बिस्तर पर लेटी सुबह की घटना के बारे में सोच ही रही थी कि फोन की घंटी बजी। बेमन से देखा तो निशा का नंबर फ्लैश हो रहा था। आज अपनी प्यारी सहेली का नंबर देखकर सीमा के चेहरे पर कोई खुशी नहीं आई और ना ही फोन उठाने की इच्छा हुई। थोड़ी देर बाद निशा का कॉल आया तो सीमा ने यह सोचकर कि कोई जरूरी काम तो नहीं है, फोन उठा लिया। दूसरी तरफ़ हमेशा की तरह चहकती निशा थी। कैसी हो सीमा? ठीक हूँ निशा, तू बता कैसी है? चल तैयार हो जा, कल आ रही हूँ तेरे घर, एक रात रुकूँगी, कुछ ऑफ़िस का काम है तेरे ही शहर में निकल गया है। चल कल मिलती हूँ। वह निशा, चल कल मिलती हूँ। निशा ने फोन रख दिया। सीमा को कुछ कहने या मना करने का मौका ही नहीं मिला। सीमा को शाम को विशाल घर आए तो गरम गरम समोसे और जलेबी लेकर आए। हाथों में समोसे जलेबी का पैकेट देख सीमा समझ गई अभी मूड ठीक है विशाल का। चाय नाश्ते के बाद सीमा ने निशा के आने की बात घर में सबको बताई।
मूड अच्छा था तो विशाल भी सीमा की सहेली के आने की खबर सुन खुश हो गए। अरे यह तो अच्छी बात है, आने दो और तुम भी तैयारी कर लो, आखिर पहली बार कोई आ रहा है तुम्हारे मायके से। विशाल की बात सुन सीमा को थोड़ी तसल्ली हुई और खुशी खुशी अपनी सहेली के आने का इंतजार करने लगी। अगले दिन निशा आ गई। चुलबुली और बातूनी निशा पल भर में ही सीमा के सास ससुर से घुल मिल गई। जब विशाल आए तो वो भी बहुत सलीके से मिले निशा से। सीमा भी खुश थी। रात को खाने की सारी तैयारी सीमा ने कर ली। टेबल पर खाना लगा दिया और सबको सर्व करने लगी। इतने में सब्जी के डोंगे से थोड़ी सब्जी विशाल के हाथों पर गिर गई। तमीज नहीं है खाना सर्व करने की भी, हाथ जला दिया मेरा। विशाल ने सीमा को घूरते हुए तेज आवाज में कहा तो सीमा बहुत शर्मिंदा हो गई। सीमा तो आपकी सहेली कहीं से लगती ही नहीं निशा जी, आप इतनी स्मार्ट हो और आधुनिक, और सीमा को देखिए खाना ढंग तक परोसना नहीं आता। जहां निशा दंग रह गई विशाल का व्यवहार देख, वही सहेली के आगे अपमानित हो सीमा की आंखें छलक उठी। विशाल को कुछ जवाब दिए बिना निशा बेमन से चुपचाप अपना खाना खत्म किया और थकान का बहाना बनाकर कमरे में चली गई। रात को सोते समय सीमा कमरे में पानी रखने आई तो निशा ने उसे गले लगा लिया। सहेली के गले लग सीमा टूट गई और बिलख बिलख कर रो पड़ी। तू क्यों इतना बर्दाश्त कर रही है सीमा? पढ़ी लिखी हो, गलत का जवाब दो और अपने हक व आत्मसम्मान के लिए खुद लड़ना सीखो सीमा। कहना आसान है निशा, करना उतना ही मुश्किल। कुछ मुश्किल नहीं सीमा, बस हिम्मत चाहिए सही को सही और गलत को गलत बोलने की। बिना कुछ जवाब दिए सीमा वापस चली आई। सुबह निशा को भी निकलना था। नाश्ते के टेबल पर सब बैठे थे और अकेले सीमा आलू के पराठे बनाने में व्यस्त थी। निशा ने मदद करनी चाहिए तो सासू माँ ने यह कहकर रोक दिया कि चार लोगों के पराठे भी अकेले नहीं सेक सकती क्या? अरे हाथ जल्दी चलाओगी या सो गई रसोई में? भूल तो नहीं गई, निशा जी की ट्रेन भी है, कभी तो फुर्ती दिखा दिया करो, विशाल जी ने विशाल ने गुस्से में कहा। अपनी सहेली को यूं अपमानित होता देख सीमा की सहन शक्ति जवाब दे गई। वो भूल गई थी कि वह इस वक्त अपनी सहेली के ससुराल में है। यह कैसे बात कर रहे हैं आप सब सीमा से, कैसे लोग हैं आप सब? और विशाल जी, क्या आपको इतनी भी समझ नहीं कि सीमा आपकी पत्नी है, कोई नौकरानी नहीं? मैं कहती हूँ ऐसे तो कोई नौकरानी से भी बात नहीं करता। जब मेरे सामने आप ऐसा व्यवहार कर रहे हैं तो मेरे पीछे क्या करते होंगे? चुप हो जा निशा। क्रोधित निशा को सीमा चुप कराने लगी। मैं क्यों चुप रहूं सीमा? ऐसी सहेली बनाती हो बहू तुम, जरा भी तमीज और संस्कार नहीं इसे। समझा दो अपनी सहेली को कि वह सिर्फ मेहमान है और मेहमान दूसरों के घरों के मामले में बोलते नहीं।
निशा की बातों से बौखलाई सासू माँ ने सीमा को ही डांटना शुरू कर दिया। तमीज और संस्कार मुझमें है, तभी कल से चुप हूँ आंटी जी। अगर तमीज ही सिखानी है तो अपने बेटे को सिखाएं आप, मुझे नहीं, जिसे इतनी भी समझ नहीं कि अपनी पत्नी से कैसे व्यवहार किया जाता है। और आप सब सुन लें, खासकर विशाल जी, आप, सीमा आपकी पत्नी है, उसके हिस्से का मान सम्मान तो आपको देना ही होगा, वरना मैं एक समाज सेविका हूँ और घरेलू हिंसा से पीड़ित महिलाओं के लिए ही काम करती हूँ। आगे आप खुद समझदार हैं कि मैं क्या कर सकती हूँ और क्या नहीं। और सीमा, तुम पढ़ी लिखी आधुनिक लड़की हो, इस तरह हर वक्त ससुराल वालों और पति के तानों को सुनकर कब तक रहोगी? आधुनिक सिर्फ कपड़ों और रहन सहन से नहीं, आधुनिक विचारों से भी होना चाहिए विशाल जी। सीमा आपकी पत्नी है और एक पत्नी का हक होता है मान सम्मान पाना। पत्नी कोई पंचिंग बैग नहीं, जब चाह अपना गुस्सा और तनाव उस पर निकाल दिया जाए। निशा की बात सुन विशाल बेहद शर्मिंदा हो उठा। अपनी गलती उसे साफ साफ दिखाई दे रही थी और निशा तो वापस अपने शहर चली गई, लेकिन जाते जाते विशाल को सच्चाई का आईना दिखा गई और साथ ही अपनी सहेली के जीवन को वापस खुशियों से भर गई। Thank you. मेरी वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में लिखना न भूलें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलें। Thank you. आगे ऐसी ही मोटिवेशनल वीडियो फिर लेकर आऊँगी, तब तक के लिए बाय बाय।